Hello friends, welcome to PE and sports. एक बार फिर research के कुछ topics के साथ आपके सामने हैं, जहां पे analytical research के बारे में बात करेंगे। टाइप्स ऑफ research में ही ये जब हम नेचर के अकॉर्डिंग क्लासीफाई करते हैं research को, तो Analytical research सबसे पहला टाइप इसमें होता है। हम सबसे पहले जानते हैं कि Analytical research है क्या, और इसमें सबसे पहले आपको ये समझना है कि जब भी आपके पास अवेलेबल इंफॉर्मेशंस का हम इवैल्यूएशन करते हैं, मतलब हमारे पास जो इंफॉर्मेशंस आपके पास मौजूद हैं उन मौजूद इंफॉर्मेशंस का मूल्यांकन करके हम किसी एक आ, हम उसको एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं कि वो अवेलेबल इंफॉर्मेशंस क्या कह रही हैं। तो कॉम्प्लेक्स फिनोमिना जो होता है, मतलब जो जटिल चीज़ें हैं, उसको सरलता से एक्सप्लेन करने का काम एक तरह से Analytical research करती है। इन डेप्थ स्टडी कहा जाता है क्योंकि जब भी आप अवेलेबल इंफॉर्मेशंस को डीपली उसको Review करेंगे, डीपली जो है उसकी उसका अध्ययन करेंगे, तो जो जटिल चीज़ें हैं वो भी सरल तरीके से एक्सप्लेन करने में आपको मदद मिलती है। इसमें हम चार तरह की चीज़ें देख लेते हैं। सबसे पहला जो Analytical research का टाइप होता है वो है Historical research, दूसरा जो है वो है Philosophical research, और तीसरा है Review research जिसे हम कहते हैं, और चौथा होता है Research Synthesis जिसे कई बार मेटा एनालिसिस भी बोला जाता है। अब मैं बात करता हूँ सबसे पहले Historical research की। Historical research आप नाम से ही समझ सकते हैं कि इतिहास की हम बात कर रहे हैं और अवेलेबल इन्फॉर्मेशन हमेशा आपके पास इतिहास में रहती है, तो उस पर हमें कुछ ना कुछ शोध करना है। लेकिन दोस्तों एक बात ज़रूर, ये बात आपको ध्यान रखनी है कि जब भी आप किसी पास्ट की बात कर रहे हैं, क्योंकि हिस्ट्री मतलब आपका पास्ट है, लेकिन those studies has to be based on the meaningful past. आपको ये सोचना है कि जो मीनिंगफुल चीज़ें हैं, अब जैसे एज एग्जांपल अगर मैं कहूँ, कोई एक ऐसा बड़ा, हम कहें कि बहुत, जैसे महात्मा गांधी हैं, महात्मा गांधी की जो हिस्ट्री है हम उनको पढ़ते हैं, तो महात्मा गांधी क्या खाते थे क्या पीते थे, हम वो हमारे लिए मीनिंगफुल नहीं होता, बल्कि उन्होंने किस तरह की चीज़ें की, फ्रीडम को लेके, नेशन की फ्रीडम को लेके उन्होंने किस तरह के आंदोलन छेड़े और उनका क्या फ़िलासफ़ी थी, उनकी क्या प्रिंसिपल्स थे, उस मीनिंगफुल पास्ट के ऊपर हम ज़्यादा जाते हैं, बल्कि उस उन सारी इंफॉर्मेशंस के ऊपर नहीं जाते जिनका किसी भी तरह का फ़ायदा आपको Review करके नहीं होने वाला है। तो सबसे पहले ये बात आपको ध्यान देनी है। Historical research डील करती है वो सारे इवेंट से जो पहले से हो चुके हैं, तो ये सब आप जानते हैं। उसके अलावा आप रेड कलर में देख सकते हैं कि जो इवेंट्स ऑर्गेनाइजेशन है, किसी इंस्टीट्यूशन का हिस्ट्री हम पढ़ रहे हैं या किसी पर्सन के बारे में, कोई ऐसा लेजेंडरी पर्सन है, लेजेंडरी पर्सन है, उसके बारे में हम अगर जानते हैं, अवेलेबल ऑलरेडी कुछ इन्फॉर्मेशन हैं, उनको पढ़ रहे हैं ताकि जो है हम उनको एनालाइज करके कुछ नया चीज़ बता पाएँ। तो इस तरह की इंटरेस्टिंग चीज़ों के ऊपर आप जो पहले से जो रिकॉर्ड्स हैं, इवेंट्स के रिकॉर्ड्स हैं, तो उनको एक तरह से हम एक Review करते हैं या हम डेप्थ स्टडी हम उसके ऊपर करते हैं। कई बार हम हिस्ट्री इसलिए भी, कुछ ऐसे हिस्टोरियंस हैं जो कि इस तरह के research इसलिए भी करते हैं ताकि आपका फ्यूचर जो है प्रेडिक्ट किया जाए आपके पास्ट को देखते हुए।
दूसरा, अगर हम बात करें philosophical research के ऊपर, philosophical research का मतलब ये होता है जहाँ पे हम किसी फ़िलासफ़ी को पढ़ते हैं, जैसे हम बहुत सारे ऐसे प्लेटो की हम प्लेटो की हम बात करते हैं, एरिस्टोटल की हम बात करते हैं, अरस्तु जिसे कहा जाता है, और बहुत सारे ऐसे फ़िलासफ़र रहे हैं जिन्होंने बहुत तरह अलग अलग तरह की फ़िलासफ़ी कही है। फ़िलासफ़ी का मतलब आप समझते हैं कि दर्शनास दर्शनाशास्त्र जिसे हम कहते हैं कि कोई एक ऐसा आ, मतलब उनका होता है, जैसे नेचुरलिज्म किसी ने कहा कि भाई प्रकृतिवाद जो है वो बड़ा इंपॉर्टेंट होता है लाइफ में, जितनी भी चीज़ें हैं उन्होंने प्रकृति से जोड़ के हुए उसे बताया। तो उन सारी चीज़ों को पढ़ते हुए हम अपनी research में कुछ ना कुछ फाइंडिंग्स लाते हैं ताकि हम आगे अपनी जिस चीज़ से रिलेटेड हम research कर रहे हैं, अगर हम हिस्ट्री के ऊपर जाते हैं तो वहाँ पे Historical research के बाद हम philosophical research पे भी आते हैं कि किसी की फ़िलासफ़ी को हम जानते हैं और उससे अपनी research को करने की कोशिश करते हैं। अब जो एजुकेशनल व्यूज़ हैं लीडर्स के द्वारा जो एजुकेशनल व्यूज़ दिए गए हैं, अगर हम उसकी बात करें तो वो भी हम philosophical research के ऊपर पढ़ते हैं। तीसरा, हम अगर हम बढ़ें तो वहाँ पे हम रिव्यूज़ की बात करते हैं। तो अब Review क्या है एग्जैक्टली आप समझो कि कोई एक ऐसी चीज़ जो पहले से हम किसी ने लिखी है, पहले से किसी ने फाइंडिंग्स दी हैं, या जो हिस्ट्री पहले हो चुकी है उसको हमें दोबारा से पढ़ना होता है। तो एक तरह से अगर हम इसे देखें तो ये क्रिटिकल रिकैप है, मतलब आप किसी चीज़ को दोबारा पढ़ रहे हो, लेकिन दोबारा पढ़ने का मतलब है कि कोई चीज़ हो चुकी है लेकिन उसको आप उसके ऊपर आप जा रहे हो और उसको पढ़ते समय आपने क्रिटिकली मतलब डेप्थ स्टडी आप उसकी करना चाह रहे हो कि क्या चीज़ें उसने कही हैं। और इन इससे आपको फ़ायदा क्या होता है कि इससे जब भी आप Review करते हो किसी लिटरेचर का, उससे आपको ये मालूम चलता है कि कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो ऑलरेडी नोन हैं, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो आपके पास अवेलेबल हैं। तीसरी बात जब हम देखते हैं, जब आपको पता चलता है कि नोन चीज़ें ये हैं और हमें ये जब हम उसको क्रिटिकल चीज़ों को देखते हैं, पढ़ते हैं और पढ़ने के बाद जब एनालाइज़ करते हैं तो एनालाइज़ करने के बाद ये कभी कई बार समझ में आता है कि कौन सी चीज़ें मिसिंग है, उनको कौन सी चीज़ें मिसिंग है जिनको ढूँढने की ज़रूरत है, वो चीज़ें भी find out the words missing, मतलब आप उन चीज़ों को ढूँढने की कोशिश करते हैं जो जो हैं जो मिसिंग हैं, और उसके बाद आप जो है then you can contribute something original literature, या हम कहें कोई ऐसी इंफॉर्मेशन जो ओरिजिनली आप कंट्रीब्यूट कर पाओ उस फील्ड में। तो पुरानी चीज़ों को देख के जो नोन फैक्ट्स हैं उनको लेके और जो अननोन फैक्ट्स हैं उनको उनकी खोज में निकलते हुए बेसिकली आप जाते हो और कुछ ओरिजिनल जो है कंट्रीब्यूट करते हो, तो वो एक तरह से Review होता है। Review research में आप देखते होंगे कोई बहुत सारी स्टडीज़ हुई हैं, उन स्टडीज़ को क्रिटिकली इवेल्यूट करके आप किसी पर्टिकुलर टॉपिक या पर्टिकुलर research को research के माध्यम से प्रोसेस के तौर पे जाते हुए Review करके कोई अपना छोटा सा एक समरी दे देते हैं कि इन लोगों ने इस तरह से कहा है और क्रिटिकली हमें ये समझ में आया एनालाइज करके कि अब हम इस निष्कर्ष पे पहुँचे हैं। तो इस तरह के research जो हैं वो रिव्यूज़ में बेसिकली analytical_research में होते हैं।
एक चीज़ ये भी इसमें बड़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब भी आप एक रिसर्चर के रूप में अवेलेबल लिटरेचर के ऊपर जाते हो तो वहाँ पे एक्सट्रीमली नॉलेजेबल होना ऑथर का बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि आप जो research जिस टॉपिक के ऊपर जा रहे हो, जिस चीज़ के जो जिस जिस तरह की इंफॉर्मेशन आपका जो टारगेट है उससे आप भटको ना और वही अवेलेबल इन्फॉर्मेशंस को आप पढ़ो। और दूसरी चीज़ बहुत बड़ी चीज़ होती है, क्योंकि आपने अगर एक टर्म research के फील्ड में यूज़ किया जाता है, यहाँ पे स्लाइड में तो मेंशन नहीं है, लेकिन मैं आपको बता दूं कई बार पिटफॉल कहा जाता है। पिटफॉल का मतलब है कि आपकी Historical Research में पिटफॉल्स होते हैं। पिटफॉल का मतलब कि हिस्ट्री भी कई बार हो सकता है कि उसको भी हमें प्रिसाइजली लेना होता है। तो ऑथर नॉलेजेबल होगा तो वहाँ पे जो हिस्ट्री है उसको, मतलब जो पिटफॉल है बेसिकली पिटफॉल को उसको ये देखना होगा कि जो आपके पास अवेलेबल हिस्ट्री है उन सब चीज़ों को प्रिसाइजली देखना है कि हो सकता है कि उसमें भी कहीं ना कहीं एरर हो, तो वो पिटफॉल इन Historical Research आपको ध्यान देना है, कई बार एग्जाम्स में भी पूछा जाता है। आगे बढ़ें अगर तो वहाँ पे हम देख सकते हैं कि तीसरा जो एक पॉइंट इसका है जहाँ पे हम Review का मतलब यह है कि हम किसी चीज़ को एनालाइज करते हैं, किसी लिटरेचर को, किसी लिखी हुई इंफॉर्मेशन को जो हमें मिलती है, और इवेल्युएट करते हैं, उसको मूल्यांकन करते हैं और फिर इंटीग्रेट करते हैं ताकि वो लिटरेचर जो है हम पब्लिश कर पाएँ। मतलब हमने किसी एक टॉपिक के ऊपर बात की, जैसे एज एग्जांपल मैं अगर कहूँ कि हमारा जो physical_education का जो हिस्ट्री है वो कैसे, उसका ओरिजिन ओरिजिन कैसे हुआ, तो कहाँ से ओरिजिनेट हुआ, उसके लिए हम पास्ट की चीज़ों को पढ़ेंगे जो अवेलेबल इन्फॉर्मेशंस हैं, फिर उसके ऊपर जाके हम वो बहुत सारी चीज़ों को हम क्रिटिकली Review करके हम एक सार निकाल के हम ये बोलते हैं कि भाई यहाँ यहाँ से शुरुआत हुई, कहा किसी ने कहा कि इस जगह से इसका जो है ओरिजिनेट ओरिजिनेट हुआ, और किस कोई कहता है कि ओरिजिन वहाँ से हुआ, लेकिन अंत में अवेलेबल रिसोर्सेज या अवेलेबल इंफॉर्मेशंस के बाद आपका क्या कहना है उसको इवेल्युएट करने के बाद, ये बेसिकली आपका Review होता है। और उससे आपको कई बार आप Review इसलिए भी करते हो कि जिस स्टडी को आप करने जा रहे हो उस टॉपिक के बारे में थोड़ा आप जान जाओ और पास्ट में जो अवेलेबल इन्फॉर्मेशन हैं उनका नॉलेज लेके आप आगे अपनी सही डायरेक्शन की तरफ बढ़ो। चौथा जो है research Synthesis बड़ा इंपॉर्टेंट है और मास्टर डिग्री के बाद काफ़ी काम आ जाता है, क्योंकि research Synthesis में कई बार इसको मेटा एनालिसिस भी बोला जाता है। इसमें सबसे पहले आपको जो बात है कि सबसे पहले कई बार लोग क्या करते हैं कि जो Review है और मेटा एनालिसिस है उसको कई बार एक जैसा जोड़ के देखते हैं या इंटरचेंजेबली यूज़ करते हैं, लेकिन ये दोनों जो हैं अलग-अलग तरह की चीज़ें हैं। Research Synthesis एक सिंपली समरी नहीं होती किसी भी लिटरेचर की, जैसे हम Review में करते हैं, ये एक तरह से लॉजिकल टाइप ऑफ research होता है जो कि आपके वैलिड कंक्लूजन को लेके देता है आपको। और कई बार जो आपको आपकी हाइपोथेसिस है, हाइपोथेसिस आपको पता है कि एक इंटेलिजेंट गेस होता है आपका, या हम कहें कि एक हमारा आ, हम कहते हैं कि आप एक सही डायरेक्शन में जाओ, उसके लिए हम पहले से मान के चलते हैं कि ये इसका रिज़ल्ट होने वाला है या कंसिक्वेंस होने वाला है, तो उसको हम आगे डिस्कस करेंगे research प्रपोजल में। तो जनरली अगर देखें तो हाइपोथेसिस का मतलब है कि आप एक इंटेलिजेंट गेस करते हो कि हमारी स्टडी का जो रिज़ल्ट है वो इस तरह का हो सकता है, तो उसको इवेल्यूट करने में भी आपको मदद करती है मेटा एनालिसिस। उसके साथ साथ आप रिवीजन कर रहे हो या प्रपोज कर रहे हो किसी थियरी को, हो सकता है कि आपने, क्योंकि आगे जब अगले इस पे जाऊंगा तो आपको थोड़ा ज़्यादा समझ में आएगा, क्योंकि ये इस तरह की प्रोसेस है जहाँ पे आप सिंथेसाइज करते हो डेटा को फ्रॉम डिफरेंट स्टडी, और उसी को मेटा एनालिसिस बोला जाता है। मतलब बहुत सारी डिफरेंट अलग अलग तरह की स्टडीज़ को जब आप एक साथ जो है सिंथेसाइज करते हो, एक साथ उनको मिला के कोई एक उन डेटाज़ को मिला के जब उनके ऊपर प्रोसेसिंग करते हो या एनालाइज करते हो उनको या इवेल्यूट करते हो, तो तब आप एक थियरी को प्रपोज कर सकते हो वहाँ पे। उसके बाद उदाहरण मैं आपको दूंगा, उदाहरण के लिए मैं एक आपको जैसे बता देता हूँ, जैसे बाय the way आप कोई एक स्टडी है किसी के बारे में आप पढ़ रहे हो, जैसे माना मैं एग्जांपल दूं कि स्ट्रेंथ का इफेक्ट आपकी परफॉर्मेंस पे कैसा पड़ रहा है, तो माना पहली स्टडी ऐसी है जिसने कहा कि इसका जो स्ट्रेंथ का जो इफेक्ट है परफॉर्मेंस में वो टेन परसेंट है, और दूसरी स्टडी ने कहा कि जो इस इफ़ेक्ट है वो फोर्टी परसेंट है। अब तो ये जो बेसिकली मार्जिन है या हम कहें कि बहुत बड़ा एक वेरिएशन आ रहा है, तो कई बार क्या होता है फिर हम मेटा एनालिसिस का यूज़ करके रिसर्चर इन दोनों स्टडीज़ को एक साथ मिला के जो है इनको, इनके डेटा को एक साथ लेके क्वांटिटेटिवली इनको एनालाइज करते हैं सॉफ्टवेयर या मैं कहूँ कि स्टैटिस्टिकल प्रोसीजर्स के थ्रू, और तब जाके एक ऐसी जगह पे पहुंचते हैं कि भाई ये सारी स्टडीज़ जो है मिला के हम समराइज़ करके सिंथेसाइज करके हम कहते हैं कि इसका इफ़ेक्ट जो है वो थर्टी परसेंट है, या अलग-अलग जो है वो इस तरह से दिखाई दे रहा है तो उसके कारण क्या हैं। तो ये एक तरह से आपके सैंपल साइज़ पे डिपेंड करेगा, या बहुत सारी चीज़ें इसमें हो जाती हैं कि आपका इफ़ेक्ट साइज़ भी वहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। लेकिन बहुत ज़्यादा मैं इसके ऊपर नहीं जाता। मास्टर डिग्री में शुरुआत में आपको बस इतना समझना है कि बहुत सारी स्टडीज़ जब आपस में हम करते हैं, उन सारी स्टडीज़ का आउटकम जब हम एक उसमें लेके आते हैं तो आउटकम जो है वो आपका ओवरऑल जो है होता है वही एक आपका मेटा एनालिसिस होता है। इसमें आप समझने की थोड़ा सा कोशिश करेंगे कि दो तरह की चीज़ें कंटेन करता है जब भी आप लिटरेचर Review की टेक्निक के रूप में मेटा एनालिसिस को यूज़ करते हो। पहली चीज़ है कि डेफिनेट मेथडोलॉजी आपको पता चलती है कि अलग-अलग जो डिफरेंट स्टडीज़ में उसमें मेथडोलॉजी क्या-क्या है। दूसरी बात, ये क्वांटिफाई करती है रिजल्ट को, क्योंकि जब पहली स्टडी का जो क्वांटिफिकेशन है, दूसरी स्टडी का क्वांटिफिकेशन है, ऐसे मल्टीपल स्टडीज़ का जो क्वांटिफिकेशन है उसको वो एक, एक स्टैंडर्ड मैट्रिक में लेके आती है, और जो आप जिसके बाद आप जो है स्टैटिस्टिकल टेक्निक का यूज़ करके उसके, उसके कंक्लूजन तक उसको लेके आते हो। दूसरी चीज़ आपको ध्यान रखना है कि हमेशा जो आपके इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपके सिमिलर इश्यूज़ यहाँ पे होने चाहिए। अगर आप इश्यूज़ जो हैं वो डिफरेंट तरीके के कर लाएंगे, अगली स्लाइड में मैं आपको बताऊंगा कि वो हेट्रोजीनियस अगर इश्यूज़ हैं, मतलब अलग-अलग तरह के लोग हैं, अलग-अलग तरह की आपकी प्रॉब्लम है, तो वहाँ पे आपको दिक्कत होने वाली है। तो प्रॉब-, हमेशा आपको जो है एक जैसी स्टडीज़, बहुत सारी स्टडी करनी है, लेकिन सिमिलर इशू पे होनी चाहिए, ये ध्यान आपको देना होगा। अगली बात अगर हम करें तो जहाँ पे इस स्टडी से आप, इस इमेज से आप समझ सकते हैं कि बहुत सारी स्टडीज़ जब हैं, इन सारी स्टडीज़ को मिला के जब हमने इसका मेटा एनालिसिस किया हुआ है तो ये सारी स्टडीज़ का आउटकम जो है इस तरह से अलग-अलग आपको मिल जाता है, जिसका कंक्लूज़न आप वहाँ पे दिखा देते हो। अगला अगर हम देखें तो it can be done only homogeneous data. जैसे मैंने कहा कि होमोजीनियस मतलब एक जैसी स्टडी, सिमिलर इश्यूज वहाँ पे होने चाहिए। दूसरा क्वांटिटेटिव होता है और साइंटिफिक सिंथेसिस होता है किसी भी research के रिजल्ट के लिए, तो ये भी मेटा एनालिसिस का एक बड़ा चीज़ होती है। तीसरी बात अगर हम देखें तो वहाँ पे आप ये भी समझ सकते हैं कि मेटा एनालिसिस आपको gives you summarised effect of all the different studies, different studies का जो समराइज इफेक्ट है वो आपको वहाँ पे देखने को मिलता है। तो ये बात थी मेटा एनालिसिस की। आ, तो आप ये समझिए कि जितनी भी Historical Research हो, analytical_research जो है वो एनालाइज, क्रिटिकल एनालिसिस है अवेलेबल इंफॉर्मेशन का, पहली बात ये हो गई। फिर Historical, फिर Philosophical Review और मेटा एनालिसिस या research Synthesis जिसे कहते हैं, ये analytical_research के पार्ट होते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। अगले उसमें जब हम नेचर ऑफ स्टडी की बात करेंगे तो analytical_research के बाद हम डिस्क्रिप्टिव स्टडीज़ के ऊपर जाएंगे, तो जो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जल्द ही उस वीडियो को भी जल्दी अपलोड किया जाएगा और आप ज़रूर देखते रहिए वीडियोस को। कोई भी क्वेरी आपकी होती है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखो, लिखिए। Thank you so much.